हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nishit and welcome to MP exam wallah। दोस्तों, आज ये हमारी फर्स्ट क्लास है जो कि कर्तव्य बैच के लिए है और आज की जो हमारी क्लास है ये सारी की सारी क्लासेस आपकी यहाँ पर पीडब्ल्यू एप्लीकेशन पे कर्तव्य बैच पर होने वाली है, जो कि मेन फोकस रहेगा आपकी आने वाली mp constable के लिए। ठीक है, जय हिंद सभी को, बहुत बहुत गुड इवनिंग सभी को, बहुत बहुत गुड इवनिंग। आज हमारी पहली क्लास है, तो हम आज जो हमारी पहली क्लास है मैथमेटिक्स की, एक तो थोड़ा सा अपन सिलेबस भी डिस्कस कर लेंगे यहाँ पर कि सिलेबस के नाम पर हमारे पास पढ़ने के लिए क्या-क्या है कांस्टेबल में, और इसके अलावा किस लेवल तक जाना है, शुरुआत के कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो कि हमें पढ़ने हैं और कितनी डेप्थ में पढ़ना है, ये सब हम एक-एक करके डिस्कस करेंगे। और आज मैं आपके बहुत सारे डाउट्स भी ले लूँगा, जो भी आपके डाउट्स हैं वो भी आप मुझसे पूछते चलेंगे तो मैं बिल्कुल वो भी क्लियर करते चलूँगा। तो देखो, सबसे पहले तो ये समझो कि आज का जो सेशन है ना, ये एक बेसिक सेशन है, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग सेशन है फॉर maths. जी हाँ, maths जो भी हम पढ़ते हैं, देखिए ऐसे तो maths बहुत बड़ा है, बट हमें अपना सिलेबस को ध्यान में रखते हुए पूरे के पूरे maths को कवर करना है। अब ये जो सिलेबस है ये क्या है, इसको सबसे पहले समझ लेते हैं। तो देखो, जय हिंद, जय हिंद, बिल्कुल सभी को बहुत बहुत जय हिंद, जय हिंद। और ठीक है, गुड इवनिंग। ठीक है, सुनो, सबसे पहले तो ये समझो सिलेबस क्या है। सिलेबस आपका वो चीज है जहां तक आपको पढ़ना है। अब maths का सिलेबस अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसे मैं ब्रॉडली दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकता हूं। ब्रॉडली दो कैटेगरी कौन-कौन सी है? सभी को जय हिंद भाई, सभी को गुड इवनिंग, सभी को बहुत बहुत welcome है। देखो, पूरे maths के सिलेबस को ना हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहला जिसे हम बोलते हैं एरिथमेटिक या जिसे हम बोलते हैं अंक गणित, ठीक है, और दूसरा हो गया आपका एडवांस maths. अब ये आपका एडवांस maths क्या है ये मैं आपको थोड़ी देर में समझाऊंगा। पहले जरा अरिथमेटिक के टॉपिक्स को डिस्कस कर लें, अरिथमेटिक समझ लें। देखो, अरिथमेटिक को हम लोग हिंदी में बोलते हैं अंक गणित, है ना। अंक गणित ये वो सबसे बेसिक, अ, मैथमेटिक्स है जो कि हमने अपनी शुरुआत में, क्लास की शुरुआत में, जो कि हम लोग पांचवी छठवीं में पढ़ते थे ना, वहां से हमने जो एक्चुअल maths समझ, समझना शुरू किया था, जहां पर हमने number system समझा था, एलसीएम एचसीएफ समझा था, परसेंटेज, रेशियो, प्रपोर्शन, ये सारे जो टॉपिक्स हैं ये कहलाते हैं अरिथमेटिक में। शुरुआत अगर मैं बोलूं तो चलो number system से करते हैं। number system हो गया, ठीक है, परसेंटेज हो गया, रेशियो प्रपोर्शन हो गया, रेशियो एंड प्रपोर्शन हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, ठीक है, स्पीड टाइम डिस्टेंस हो गया, स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस हो गया, और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, टाइम एंड वर्क हो गया। तो ये जो बेसिक चैप्टर्स हमने पढ़े थे ये हैं हमारे अरिथमेटिक या अंक गणित के पार्ट, ठीक है।
ठीक है, पहली बार किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा हूँ, बहुत बहुत डर डिसीजन लेना है। ठीक है, देखो अगर आप पहली बार भी तैयारी कर रहे हो तो इतनी बड़ी कोई डरने वाली बात नहीं है। अगर आप तरीके से पढ़ो तो सिलेक्शन बिल्कुल हो सकता है। देखो सब्जेक्ट्स हैं क्या, या सब्जेक्ट्स के अंदर सिलेबस क्या है, वही है जो आप कभी ना कभी पहले पढ़ चुके हो, स्कूल में वही पढ़कर आप पास हुए थे, तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपने जो पढ़ा है वही पूछा जाएगा। बस बात यह है कि हमें अब रिवाइज करना है उन चीज़ों को जो हमने पहले कभी स्कूल में पढ़ी थी। ठीक है, तो अगर उतनों को भी आपने रिवाइज कर लिया, वो चीज़ें भी अगर आपने रिवाइज कर ली तो एग्जाम के क्वेश्चन बाहर नहीं जाएंगे। maths, रीजनिंग, जीएस सब में यही मुद्दा है और ओवरऑल आपको यही पढ़ना है। हाँ, एक करंट अफेयर है जो कि आपको देश दुनिया से जोड़े रखता है, वो आपको हो सकता है सेपरेटली आपने पढ़ा ना हो तो अब थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा। बाकी ये पूरा सब्जेक्ट, ये पूरे टॉपिक्स वही हैं जो आपने पहले कभी ना कभी पढ़ चुके हैं, बस अब उनको रिवाइज करना है। ठीक है, गुड इवनिंग सभी को, बहुत बहुत गुड इवनिंग सभी को, बहुत बहुत गुड इवनिंग। ठीक है, अब जरा मैं आता हूं एडवांस पर। एडवांस में क्या क्या आता है? एडवांस में आपका आ गया एल्जेब्रा, ठीक है, एल्जेब्रा आ गया। फिर हमारा आ गया ज्योमेट्री, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, ठीक है। इसके बाद हमारा आ गया ट्रिग्नोमेट्री। इससे बहुत डर लगता है लोगों को, ट्रिग्नोमेट्री से बहुत डरते हैं लोग, बिल्कुल टेंशन मत लो, एकदम बेसिक सिंपल क्वेश्चंस आने हैं तो उसकी भी बिल्कुल टेंशन मत लेना, बहुत इजीली आपसे ये सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। इसके बाद जो हम छोटे मोटे टॉपिक्स देखते रहते हैं, एक है परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन, क्रमचय संचय, और एक है प्रोबेबिलिटी। ठीक है, ये दो टॉपिक्स छोटे मोटे अलग से टॉपिक्स हैं जो कि हो सकता है आपने उतने ध्यान से पढ़े ना हो, बट ये भी आपने नाइन्थ और टेंथ की बुक उठाकर देखिएगा, लास्ट चैप्टर्स यही हुआ करते थे, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन एंड प्रोबेबिलिटी। ठीक है, तो ये भी हमें पढ़ना है यहां पर। ठीक है, ठीक है, मैं भी पहली बार, ओके बहुत बढ़िया। ठीक है, ठीक है। अ, सर mppsc की स्टडी कर रहा था बट अब mp police का फॉर्म भर दिया है साथ साथ। बिल्कुल बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप ध्यान से देखेंगे तो मोटा मोटा सिलेबस वही दसवीं तक का ही है, चाहे आप कोई भी सब्जेक्ट उठा लो। ज्योग्राफी भी आपको बोला जाएगा तो दसवीं तक की ज्योग्राफी ही पूछी जाएगी, maths भी आपको दसवीं तक की पूछी जाएगी, पॉलिटी भी आपको दसवीं तक की पूछी जाएगी, और दसवीं तक तो सबने पढ़ रखा है। तो इतनी ज्यादा कोई चिंता वाली बात नहीं है, आप लोग बहुत इत्मीनान से बैठिए। सबसे पहले सिलेबस समझिए कि पढ़ना क्या है और कितना, उसके बाद फिर हम लोग बात करेंगे। तो ये जो मोटे मोटे टॉपिक्स हैं ये हमने अभी तक देख लिए हैं कि भाई ये ये टॉपिक्स हमको पढ़ने हैं। ठीक है, एक आध दो टॉपिक अगर मैं मिस कर रहा हूं तो उसको बिल्कुल माइंड मत करना, ये जस्ट मेरे अभी दिमाग में जो रैंडम थॉट्स आ रहे हैं मैंने वो शेयर कर दिए। हालांकि आपको पूरे प्लानर मिल चुका होगा टॉपिक वाइज, तो वहां सारे टॉपिक बहुत अच्छे से इंडिकेट हैं। ठीक है, जय हिंद सभी को, जय हिंद। अब सुनो, ये जो पूरा हमारा सिलेबस है इसे जब हम पढ़ने बैठते हैं तो हमारा जो सबसे पहला मुद्दा आता है वो है number system.
और कहीं ना कहीं जो सबसे बेसिक चीज है वो भी होती है number system, क्योंकि maths पढ़ना है तो नंबर से दोस्ती होनी बहुत जरूरी है, और अगर नंबरों से दोस्ती नहीं होगी तो फिर कैसे maths बनाओगे, ठीक है। तो हमारा जो आज का मुद्दा है वो है number system. हमारी कुल मिलाकर इस पर दो क्लासेस होने वाली है। तो आज हमारा number system का पहला क्लास है, पहला पार्ट है। तो यहां पर हम बेसिकली आज number system को थोड़ा सा करीब से समझेंगे, अपने नंबर्स को जानेंगे, अपने नंबर्स के बारे में कुछ कुछ और समझेंगे, ठीक है। Your legend sir, मैंने पढ़ा है आपसे, thank you, thank you. ठीक है, अब सुनो, सबसे पहले number system में हमें क्या जानना होता है। सबसे पहले आप समझो कि ये number system कुल मिलाकर नंबर्स बनते कैसे हैं। तो सुनो, आप कोई भी नंबर उठाकर देखो, कोई भी नंबर उठाकर देखो, सपोज मैं आपसे बोल रहा हूं कि 123, अब ये 123 बना कैसे? तो देखो इसमें कुछ यूनिट्स होती हैं, कुछ प्लेसेस होती हैं। जैसे यहां पर तीन को मैं बोलता हूं इकाई अंक, है ना, यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट, इकाई अंक। वहीं टू मेरे लिए हो गया टेंस प्लेस, ठीक है, दहाई का अंक। ये हो गया हंड्रेड प्लेस, ये हो गया हमारा हंड्रेड प्लेस। तो यहां पर जब भी हम नंबर्स लिखते हैं तो हम उसे सबसे पहले तो एक फॉर्मेट में लिखते हैं। क्या फॉर्मेट है? जो सबसे पहला इधर आखिरी वाला नंबर रहेगा वो इकाई है, फिर दहाई है, फिर सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, इस हिसाब से हम लोग इस नंबर्स को लिखते हैं। अब ये जो मैंने बोला ना कि ये इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, इसके पीछे का बेसिक लॉजिक समझने की कोशिश करना। बेसिकली 123, 123 जो मैंने लिखा है ना, इसे मैं तोड़कर ऐसे लिख सकता हूं, पता, 100 प्लस 20 प्लस 3। भाई जो भी बच्चा पहली बार पढ़ रहा है वो भी बहुत ध्यान से सुने, जो पढ़ चुका है वो भी बहुत ध्यान से सुने, क्योंकि बिल्कुल बेसिक से शुरू कर रहा हूं मैं, ठीक है। 120 एंड 3 ऐसे लिख सकते हैं। अब आप ध्यान से देखोगे तो ये जो 3 है ना, ये क्या है? ये है यूनिट डिजिट। और इसे मैं यूनिट ही क्यों बोलता हूं? क्योंकि ये है 3 इंटू वन। अब आप बोलोगे सर ऐसे तो ये भी 20 इंटू वन है, नहीं, ये है टेंस प्लेस। टेंस प्लेस क्या है? तो ये 2 इंटू टेन है। ये है 100 या इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा मतलब 100, ये क्या है? 1 इंटू हंड्रेड, 1 इंटू हंड्रेड। ये नंबर ऐसे बने हैं। तो ये है इकाई का अंक, क्योंकि इसमें इकाई मल्टीप्लाई हो रहा है, अंक में गुणा हो रहा है इकाई का। ये दहाई क्यों कहलाएगा? क्योंकि दहाई का अंक है 2, पर इसमें 10 का मल्टीप्लाई हो रहा है, इसलिए ये दहाई है। वैसे यहां पर अंक है 1, पर यहां पर इसका 100 में मल्टीप्लाई हो रहा है, इसलिए सैकड़ा कहलाएगा या 100 प्लेस कहलाएगी। तो इस हिसाब से ये इकाई, ये दहाई, ये सैकड़ा, इसके बाद आएगा हजार, दस हजार, इस हिसाब से हमारे पास नंबर्स बनते हैं। अब बहुत सारे बच्चों के बीच में एक छोटा सा डाउट ये आएगा कि सर अगर डेसिमल लगा हो तो फिर उधर क्या होता है? भाई कई बार हमने डेसिमल में नंबर्स भी देखे हैं, तो फिर उनका क्या हिसाब होता है? सुनो, जब आपके पास डेसिमल आता है ना, सपोज मैं लिख दूं 123.5। इसका क्या मतलब बना? तो सुनो, दशमलव से लेफ्ट लेंगे ना तो हमेशा इकाई दहाई ही आएगा। अब यहां पर ये इकाई नहीं है, दशमलव से ये है इकाई, ये है दहाई, ये है सैकड़ा, ये है हजार। तो ये जो दशमलव के राइट साइड पर आया है ये क्या हुआ, इसके साथ क्या हुआ, सुनो समझना। इसे तो मैंने आपको समझा दिया, थ्री इंटू वन लिखेंगे, इसे टू इंटू टेन लिखेंगे, है ना, इसे वन इंटू हंड्रेड लिखेंगे। तो ये पांच को क्या लिखेंगे, इसे क्या लिखेंगे? तो सुनो, दशमलव के बाद जैसे जैसे आप उधर खसकते जाओगे तो आप यहां पर मल्टीप्लाई कर रहे थे एक, दस, सौ, हजार, दस हजार, अब वहां पर आप इस चीज को डिवाइड करना शुरू करोगे, यानी इसे लिखोगे फाइव अपॉन टेन। अच्छा, इसके बाद अगर एक और नंबर थ्री लिखा होता तो मैं इसे लिखता थ्री अपॉन हंड्रेड। इसके बाद अगर एक और नंबर लिखा होता सेवन तो मैं इसे लिखता सेवन अपॉन, अब देखो टेन हंड्रेड हो चुका है तो अब क्या लिखूंगा, सीधा हजार लिखूंगा। तो इस हिसाब से ये नंबर्स बनते हैं। तो दशमलव वो पॉइंट है जिसके इधर आप एक, दस, सौ, हजार, दस हजार का मल्टीप्लाई करते जाते हो, और उधर वो पॉइंट है जहां पर आप दस से डिवाइड करोगे, फिर अगले नंबर को सौ से डिवाइड करोगे, अगले को हजार से और उसके अगले को लाख से। इस तरीके से हम डिवीजन या नंबर्स को लिखते हैं, इस तरीके से हम नंबर्स को तोड़ते हैं। अब यहां पर आपको दो चीज समझनी है। क्या? पहला, प्लेस वैल्यू। दो शब्द सुनना, प्लेस वैल्यू और दूसरा है फेस वैल्यू। फेस वैल्यू। अब जरा इस चीज को ध्यान से समझना। मैंने बोला प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू क्या होती है, तो एक होता है स्थायी मान और एक होता है जातीय मान। स्थायी मान का मतलब क्या होता है, ये है प्लेस वैल्यू, स्थायी मान, ठीक है, स्थायी मान, और ये है फेस वैल्यू जिसे मैं बोलता हूं जातीय मान। ये क्या होते हैं? तो अगर आपके सामने एक नंबर दिया हुआ है 274 और मैं आपसे बोलूं कि चलो बताओ इसमें 7 का प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू क्या है, तो दोनों अलग-अलग हैं। सबसे पहले तो ये समझो, 7 प्लेस वैल्यू क्या होगी, तो 7 किस प्लेस पर है, तो देखो इकाई दहाई, दहाई प्लेस पर है, तो 7 की जो प्लेस वैल्यू है वो होगी 70। पर सेवन, पर 7 की फेस वैल्यू क्या होगी, जातीय मान क्या होगा, तो जो नंबर वो दिख रहा है, जो उसका फेस है वो दिख क्या रहा है 7, तो वही उसका फेस वैल्यू है 7। अब कभी-कभी क्वेश्चन आपसे यहां से कैसे बनाए जाते हैं पता, वो बोलता है कि इस नंबर में 7 का प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू का अंतर बताओ। तो अब 7 का प्लेस वैल्यू हो गया 17, फेस वैल्यू हो गया 7, दोनों का अंतर कितना होगा 63, आपका आंसर हो जाएगा। तो इतने बेसिक और इतने सिंपल क्वेश्चंस भी कभी-कभी पूछे होते हैं, बट हमें यही नहीं पता होता कि प्लेस वैल्यू क्या थी, फेस वैल्यू क्या थी। जब ये ही नहीं पता होगा तो कहां से बताओगे दोनों का अंतर। तो ये छोटे छोटे से बेसिक्स हमें आज के सेशन में देखने हैं। तो ये तो हो गई भाई नंबर कैसे बनता है, उनकी प्लेस वैल्यू क्या होती है, उनकी फेस वैल्यू क्या होती है। इसके बाद अब थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पार्ट आना शुरू होता है। ये तो थोड़ा बोरिंग वाला पार्ट भी हो गया ना, यहाँ सर इतना तो पता है, चलिए। इसके बाद अब थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पार्ट आना शुरू होता है, that is calculation. Number तो आपने सीख लिया बनाना, अब नंबर को जोड़ना, घटाना, मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड, ये सब भी तो चीजें हैं, और आप पूरा क्वेश्चन समझ गए, बट अगर आप कैलकुलेशन ही नहीं कर पा रहे हो तो फिर क्वेश्चन बनाओगे कैसे, या कैलकुलेशन में बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है तो भी दिक्कत है। तो हम सबसे पहले यहां पर आज के सेशन में जो चीज सीखने समझने वाले हैं वो है how to calculate fast. सबसे ज्यादा समस्या जो बच्चों के दिमाग में आती है वो इसी को लेकर आती है कि सर कैलकुलेशन बहुत स्लो है, कैलकुलेशन में बहुत दिक्कत होती है, सर कैलकुलेशन ही तो नहीं बनता, सर ये इधर इतना मल्टीप्लाई करके ये कैसे हो गया, ये इतना प्लस इधर कैसे हो गया। तो ये जो छोटी छोटी सी चीजें होती है ना कैलकुलेशन में, सबसे पहले हमको इनको ठीक करना है। जिस दिन ये ठीक हो गई तो कंसेप्ट मैं आपका किसी भी दिन बना दूंगा, पर पहले कैलकुलेशन बहुत जरूरी है। तो चलो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि कैलकुलेट कैसे किया जाए। अब देखो कैलकुलेशन में कुल मिलाकर चार चीजें हैं। क्या क्या? चार चीजों में सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि भैया हमने एक चीज बचपन में पढ़ी थी, बॉडमास, है ना, बॉडमास। अच्छा, बॉडमास से मतलब समझते हो सब लोग? बॉडमास का मतलब सबको पता है कि नहीं पता है? सबसे पहले तो कमेंट्स में ये बता दो, सबको बॉडमास का मतलब समझ में आता है कि नहीं आता है? B O B O A D, sorry B O D M A S, ये क्या है? बी फॉर ब्रैकेट, सही है, bracket. O for of, Hindi में से बोलते हैं का, ठीक है। D for divide, M for multiplication, A for addition and S for subtraction. यानी bracket off, divide, multiply, addition and subtraction. ये बेसिक टर्म्स मेरे ख्याल से सभी को बच्चों को पता होंगे। Yes sir, yes sir, yes sir. जय बोल रहे हैं नो सर। अच्छा, ये भी नहीं पता था क्या? चलो कोई बात नहीं। स्वाति रावत नो सर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जिनको नहीं पता था आज सुन लो भाई। बॉडमास का मतलब क्या होता है? बॉडमास का सीधा सा मतलब होता है कि ये आपको बताता है कि आपको जो मैथमेटिक्स है वो किस सीक्वेंस में सॉल्व करनी है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आपसे बोलूं 25 प्लस 27 माइनस 15 divided by five into two. अब क्या इस सीक्वेंस को, क्या इस पूरी इक्वेशन को जैसे लिखी है मैं वैसे ही सॉल्व कर दूं? क्या सबसे पहले एडिशन कर दूं, फिर 15 से मल्टी माइनस कर दूं, फिर डिवाइड कर दूं, फिर मल्टीप्लाई कर दूं? तो अगर आप इस तरीके से जाओगे तो गलत हो जाएगा। तो यहां पर हमें सबसे पहले यूज करना है किसका, बॉडमास का। अब बॉडमास का पहला शब्द है बी, बी फॉर ब्रैकेट। पूरी इक्वेशन में मैंने कहीं पर भी ब्रैकेट नहीं लगाया, तो इस चीज का यह मतलब नहीं कि इक्वेशन गलत हो गई, इस चीज का यह मतलब है कि ब्रैकेट को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ। ऑफ का मतलब का होता है, का का भी कहीं कोई प्रयोग नहीं किया गया है। अब हम आते हैं सबसे पहले किस पर, डिवीजन पर। भाई जो चीज नहीं है उसे स्किप करते जाओ, ब्रैकेट नहीं है, ऑफ नहीं है, दोनों को छोड़ दो। अब कौन सा आता है सबसे पहले, डिवाइड। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। किस किस को डिवाइड करना है भाई, डिवाइड का साइन जरा देखो कहां पर है, ये किन दो नंबर्स के बीच में है, इन दो नंबर्स के बीच में। तो सबसे पहले ये दो चीजें डिवाइड होंगी, सबसे पहले ये डिवाइड होगा, कितना आएगा, चलिए सचिन का आंसर भी आ गया 46, बहुत बढ़िया भाई। ये डिवाइड आएगा कितना, ये डिवाइड आएगा 15 डिवाइडेड बाय 5 यानी 3। और फिर क्या होगा, फिर आता है मल्टीप्लिकेशन। तो अगर इतने की जगह मैं लिख दूं 3 और बाकी एज it is equation को लिख दूं तो क्या हो जाएगा ये, तो ये कुछ इस तरीके से दिखने लगेगी। अब आपके पास डिवाइड भी हो गया तो अगला नंबर मल्टीप्लाई का है तो इसे मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, 6 आएगा। तो अब हम इसकी जगह लिख देंगे 6 और एज it is ये नंबर यहां रहने देंगे, 25 प्लस 27 माइनस 6। अब हम ऐड करेंगे और माइनस कर लेंगे, कितना आएगा, बिल्कुल आप लोग समझ चुके हैं 46 आपका आंसर होगा। और ये बहुत ही सिंपल सा बॉडमास का रूल है, बहुत ही सिंपल सा बॉडमास का रूल है, इसमें मुझे नहीं लगता किसी को कोई दिक्कत होगी। सचिन, यामिनी, चेतन, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया, 46 इसका सही आंसर होगा। अच्छा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या बदल जाता अगर मैं आपसे बोलता कि ब्रैकेट यहां पर लगा है, क्या इस ब्रैकेट से इस आंसर पे कोई फर्क पड़ता या नहीं पड़ता? हाँ या ना, बस इतना बता दो। आंसर क्या होगा वो बाद में देखेंगे। सबसे पहले तो ये बता दो, क्या सिर्फ ये ब्रैकेट यहां पर इस तरीके से लगाने से इस क्वेश्चन के आंसर पे फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, बताओ। बिल्कुल, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बिल्कुल सही बात है भैया। ब्रैकेट की पोजीशन, भाई पहले ब्रैकेट नहीं था तो हम डिवाइड, मल्टीप्लाई, एडिशन, सब्सट्रैक्शन कर रहे थे, बट अब यहां पर मैंने ब्रैकेट लगा दिया तो सबसे पहले जो चीज सॉल्व होगी वो होगा ब्रैकेट। तो अब मैंने पहले ब्रैकेट सॉल्व करना है, उसके बाद मैं डिवाइड करूंगा, एडिशन करूंगा, मल्टीप्लिकेशन करूंगा, एडिशन करूंगा, सब्सट्रैक्शन करूंगा, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहले आपको यह समझना है कि सबसे पहले सॉल्व होगा ब्रैकेट, उसके बाद होगा ऑफ यानी का, फिर डिवाइड, मल्टीप्लाई, एडिशन, सब्सट्रैक्शन। अच्छा, ब्रैकेट के बारे में एक छोटी सी धारणा है बहुत सारे लोगों की, मैं ये जानना चाहता हूं कि आपको पता है सबसे पहले, अच्छा वो भी छोड़ो, ये बताओ कितने प्रकार के ब्रैकेट होते हैं? 1, 2, 3, 4, 5, कितने प्रकार के ब्रैकेट होते हैं? सबसे पहले तो ये बताओ ब्रैकेट्स के प्रकार कितने हैं?
एक ब्रैकेट होते हैं कि दो प्रकार के ब्रैकेट होते हैं कि तीन प्रकार के ब्रैकेट होते हैं कि चार प्रकार के ब्रैकेट होते हैं कि पांच प्रकार के ब्रैकेट होते हैं? कितने प्रकार के ब्रैकेट होते हैं? अच्छा ठीक है, तीन प्रकार के ब्रैकेट होते हैं। अच्छा बहुत बढ़िया, ठीक है ठीक। जो लोग तीन प्रकार के ब्रैकेट बोल रहे हैं, मैं ये समझ पा रहा हूं कि उनके लिए तीन प्रकार के ब्रैकेट कौन-कौन से हैं। उनके लिए हैं ये वाले तीन ब्रैकेट जो मैं अब आपको बताने वाला हूं। ब्रैकेट्स के प्रकार की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले ये वाला ब्रैकेट आता है, उसके बाद करली ब्रैकेट आता है और उसके बाद बिग ब्रैकेट आता है। यही तीन प्रकार आप जानते हैं शायद, है ना? यही तीन प्रकार आप सभी लोग जानते हैं। बट आप में से एक भी विद्यार्थी ऐसा नहीं है जिसे यह पता हो कि इन सब के अलावा एक ब्रैकेट और होता है, और वो होता है बार, ये वाला ब्रैकेट। सुनो, कुल मिलाकर होते हैं चार प्रकार के ब्रैकेट। आज ये सीख कर जाओ कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के। सबसे पहले और सबसे छोटा ब्रैकेट कौन सा होता है? वो होता है बार। बार का मतलब अगर मैंने इस इक्वेशन में यहां पर बार लगा दिया होता तो आप सबसे पहले स्मॉल ब्रैकेट को सॉल्व नहीं करते, आप सबसे पहले इस वाले ब्रैकेट को सॉल्व करते। तो आज के बाद ध्यान रखना, चार प्रकार के ब्रैकेट होते हैं जिसमें से सबसे छोटा होता है बार, ठीक है, फिर होता है स्मॉल ब्रैकेट, उसके बाद आता है करली ब्रैकेट और लास्ट में आता है बिग ब्रैकेट। अब आप बोलोगे सर ये वाला हमने पहले कभी देखा नहीं था। देखो जो चीज देखी नहीं इसका ये मतलब थोड़ी कि वो होती नहीं है, ठीक है। बहुत सारी चीजें आपने नहीं देखी पर दुनिया में होती हैं। तो इसी प्रकार मेरी जो बात है वो उस पर ध्यान दो कि भाई ब्रैकेट में सबसे छोटा ब्रैकेट होता है बार, उसके बाद आता है स्मॉल ब्रैकेट, फिर आता है करली ब्रैकेट, फिर आता है बिग ब्रैकेट। तो इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता है जनरली, बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता है, ठीक है। अच्छा आजकल क्या हो गया ना, आजकल आप जब कभी किताबें खोलोगे तो वहां पर बॉडमास की जगह वी, वी बॉडमास लिखा होगा। कई किताबों में आजकल ऐसा लिखता है वी बॉडमास। फिर वी का मतलब क्या है, तो बोले we for vernacular होता है। अब ये वेन्यूकुलर दिमाग चकरा देगा कि ये वी बॉडमास क्या होता है, ये वी, we for vernacular क्या होता है। We for vernacular कुछ नहीं होता है, वो वी इसी बार को रिप्रेजेंट करने के लिए लिखा जाता है आजकल। तो कुछ नया नहीं है, बस ब्रैकेट्स में आप एक ब्रैकेट और जोड़ लो, जो सबसे छोटा ब्रैकेट है वो है बार, फिर करली, फिर स्मॉल, फिर करली, फिर बिग ब्रैकेट, दैट्स इट, और कुछ नहीं। सीक्वेंस वाइज सबसे पहले ध्यान रखना, सबसे पहले ये वाला ब्रैकेट सॉल्व होगा, फिर ये वाला, फिर करली और फिर सबसे बड़ा बिग ब्रैकेट, ठीक है। यहां तक मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी। अब जो मैं आपको बताने वाला हूं वो है कैलकुलेशन की ट्रिक्स। सबसे पहले मैं आपको सिखाना चाहता हूं मल्टीप्लिकेशन, क्योंकि एडिशन करते तो मेरे ख्याल से सबको आता है, ऐड और प्लस माइनस तो मेरे ख्याल से सभी लोग कर लेते हैं। जहां सबसे ज्यादा दिक्कत आनी शुरू होती है वो है मल्टीप्लिकेशन। सर मल्टीप्लिकेशन फास्ट नहीं होता। अच्छा, पूरे मल्टीप्लिकेशन को तेज करने के लिए आपको सबसे पहले तो दो चीजें करनी है। सबसे पहले आपको याद होने चाहिए एक से लेके पच्चीस तक के टेबल, एक से लेके पच्चीस तक के टेबल याद होने चाहिए। अब बोलोगे सर आपने तो पहले ही दिन आके होमवर्क दे दिया, पर भाई मैं भी मजबूर हूं। अगर एक महीने के अंदर सिलेक्शन चाहिए है तो कुछ बेस, कुछ ग्राउंड तो होना चाहिए ना, और नहीं है तो सबसे पहले उसको बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले एक से लेके पच्चीस तक के टेबल याद होने चाहिए। ऐसा क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि कभी आपके सामने अगर ये मल्टीप्लिकेशन आ गया कि बताओ सेवेंटी टू इंटू बारह कितना होता है, तो आपको ये ना करना पड़े कि दो दूनी चार, सात दूनी चौदह का इधर लिखो फिर वन से मल्टीप्लाई करो, नहीं, आप सीधा बारह के टेबल पढ़ पाओ, बारह दूनी चौबीस, बारह सत्ते जो भी होता है। तो इस तरीके से आप सीधा बारह का टेबल पढ़ पाओ। पहला तो ये करना पड़ेगा, ठीक है। बीस तक है, हाँ कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अगर पच्चीस तक ना सही, एटलीस्ट बीस तक, यार ये मिनिमम साइड बोल रहा हूं, मतलब इससे नीचे नहीं गिर सकता मैं भी, बीस इससे नीचे मैं भी नहीं गिर सकता, इतना तो करना पड़ेगा। और बीस तक के तो मेरे ख्याल से सबको याद भी है यार, बीस तक के याद करना कोई बहुत बड़ी बात भी नहीं है। अब जरा आते हैं मल्टीप्लिकेशन पर। एक बार टेबल याद हो गया तो अब आती है बारी मल्टीप्लिकेशन की। सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं टू डिजिट नंबर्स, दो अंक के अगर नंबर हो तो उनको मल्टीप्लाई कैसे किया जाए वो तरीका समझते हैं। इसके लिए हम पढ़ेंगे वैदिक मेथड को, यानी वैदिक maths को। अब बोलो सर वैदिक maths क्या होती है? तो आपको अगर याद हो तो जिन जो भी बच्चे जो भी बच्चे एमपी बोर्ड से पढ़े हैं उनकी दसवीं क्लास में एक चैप्टर था वैदिक गणित का, था कि नहीं था बताओ? वो चैप्टर तुम्हें याद है कि नहीं है वो मैं वो मैं नहीं पूछ रहा हूं, मैं तो ये पूछ रहा हूं एक चैप्टर जिसका नाम वैदिक गणित था, ये था कि नहीं था? ठीक है, उन्नीस का पढ़ना पड़ेगा बस, हाँ ठीक है कोई बात नहीं, अठारह तक भी याद है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक उन्नीस का कर लेना। वैदिक maths जो भी एमपी बोर्ड से पढ़े हुए हैं भाई, उन्होंने वैदिक maths कहीं ना कहीं पढ़ी हुई है। हाँ भूल गए वो मैं मानता हूं, भूल गए वो मैं मानता हूं, पर था कि नहीं था? था। हाँ अब सुनो, वैदिक maths में आपको मल्टीप्लिकेशन के बहुत सुंदर और बहुत प्यारे तरीके बताए हुए थे। हम भूल जाते हैं, ये हमारी गलती है, बट तरीके बहुत सुंदर है, मैं रिवाइज करवा देता हूं आपको। सुनो, अगर मैं आपसे बोलूं कि चलो मल्टीप्लाई करो 23 इंटू ट्वेंटी वन को, ये मल्टीप्लिकेशन मैं शुरुआत में बहुत छोटे नंबर से ले रहा हूं ताकि आपको मल्टीप्लिकेशन करने में दिक्कत ना हो। अब इस चीज को मल्टीप्लाई करने में आपको सेकंड्स का समय लगेगा बस, और इवन पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है अगर आपको सही तरीका पता हो तो। कैसे मल्टीप्लाई करोगे सुनो, सबसे पहले आपको एक चीज समझनी पड़ेगी जिसका नाम मैंने दिया है आई क्रॉस आई। ये मैंने इसका नाम ऐसा आई क्रॉस आई दे दिया है। आई क्रॉस आई क्यों दिया है? क्योंकि जिस सीक्वेंस में, ठीक है, जिस सीक्वेंस में आपको मल्टीप्लाई करना है उसी सीक्वेंस में बताऊंगा। बिल्कुल बिल्कुल नितिन भाई थोड़ा तेज चलते हैं, ठीक है। ये है आई, ये है क्रॉस, ये है आई, इसी सीक्वेंस में मल्टीप्लाई करो, तीन एकम तीन। अब जहां मैंने क्रॉस बोला था ना, वहां पर क्रॉस मल्टीप्लाई करके ऐड करना। क्रॉस कहां कहां बोला था? दो एकम दो, तीन दूनी छह, ऐसा मल्टीप्लाई करूंगा तो तीन दूनी छह और दो एकम दो, छह और दो कितना होता है? आठ, आठ लिख दो। फिर लास्ट में आता है दो दूनी चार, आ गया, हो गया आपका मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। हुआ थोड़ा फास्ट हुआ, थोड़ा तो फास्ट हुआ होगा ना। सुनो एक और नंबर लेते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अब फास्ट चलना आपके हाथ में है, अब फास्ट चलना आपके हाथ में, आप कितना तेज चल पाओगे। थर्टी फोर इंटू ट्वेल्व, चलो बहुत प्यार से करेंगे। कैसे करेंगे? आई क्रॉस आई, लेफ्ट से शुरुआत करेंगे। बचपन में जैसा मल्टीप्लाई करते थे कि चार दूनी आठ ऐसा लिखेंगे, बस पहला स्टेप वही है, चार दूनी आठ। अब क्रॉस करना है, क्रॉस करो कितना आएगा। अच्छा क्रॉस करने के बाद ऐड करना मत भूलना, वो सबसे बड़ी गलती होती है। क्रॉस करोगे कितना आएगा? तीन दूनी छह, चार एकम चार, छह और चार जोड़ो जरा कितना होता है? दस। दस का सिर्फ जीरो लिखोगे और वन कैरी कर देना। जैसे बचपन में नहीं करते थे वन कैरी, कुछ एक्स्ट्रा जैसे मैं सपोज बारह आया तो बारह का दो लिखते थे, वन कैरी कर देते थे, बस वहां पर वही करना है। वन कैरी हो गया। अब लास्ट में आई क्रॉस के बाद फिर आई, तो तीन एकम तीन और एक कैरी होकर आया था, तो ये कितना हो जाएगा? चार सौ आठ। बोलो हुआ कि नहीं हुआ तेज? बहुत बढ़िया मंजीर और देव देवरंग, वेरी गुड देवांग, मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई। एक और नंबर दूं, थोड़ा सा बड़ा नंबर, थोड़ा सा अब आप तेज करने की कोशिश करोगे। बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सबने बिल्कुल सही आंसर दिया है। थोड़ा थोड़ा सा आप स्पीड बढ़ाने की कोशिश करेंगे। चलो नंबर मैं बदलता हूं, फोर्टी थ्री इंटू ट्वेंटी सेवन। थोड़ा संभल कर, नंबर्स मैंने थोड़े से बड़े किए हैं, कैलकुलेशन में आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। सबसे पहले आई क्रॉस आई, ठीक है, आई तो सात या इक्कीस का एक कैरी जाएगा दो, दो कैरी गया, ठीक है। क्रॉस करोगे, क्रॉस करोगे, सात चौके अट्ठाईस और तीन दूनी छह, सबको ऐड करना है, ठीक है। हाँ मैं तीन डिजिट का भी बताऊंगा, ठीक है।
लाइफ में सबसे तेज करा आज पहली बार, बिल्कुल इसके बाद से तेज ही करोगे। सबको ऐड करना है, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो तीस, तीस और छह छत्तीस, छत्तीस का छह और तीन कैरी हो जाएगा। कैसे किया मैंने फिर सुनो, तीन दूनी छह, सात चौके अट्ठाईस, तो ये हो गया अट्ठाईस, साइड में अभी लिख दे रहा हूं आपके लिए, ये हो गया छह, और जो दो कैरी आया था वो भी तो ऐड करना है, तो इन तीनों को ऐड करोगे तो कितना आएगा, इन तीनों को ऐड करने पर आपको मिलेगा थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स का सिक्स यहां लिखना और तीन कैरी हो जाएगा। अब आई क्रॉस आई में कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ, आठ और तीन ग्यारह, आपका आंसर है one one six one, one one six one. बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है कैलकुलेशन कैसे तेज की जा सकती है। अब अगला वाला आप लोग बताएंगे, मैं बिल्कुल उसमें हस्तक्षेप नहीं करूंगा, बस आपको थोड़ा जल्दी बताना है और मैं थोड़े से नंबर्स बढ़ा रहा हूं, स्टेक थोड़े से बढ़ा रहा हूं। सुनो, नंबर लिखता हूं मैं, सेवेंटी फोर इंटू फिफ्टी थ्री। चलो फटाफट, सेवेंटी फोर इंटू फिफ्टी थ्री। आपको कसम है कांस्टेबल की नौकरी की, कोई कैलकुलेटर यूज नहीं करेगा पीछे, पहले ही बता दे रहा हूं। तुम मोबाइल में देख रहे हो पर अपनी ईमानदारी अपने साथ रखना भाई, पीछे कोई कैलकुलेटर यूज ना करे। यहां पर आपकी स्पीड जितनी अच्छी होगी आपको ही उतना फायदा मिलेगा। चलो फटाफट फटाफट, चलो करना कैसे है सबको समझ में आ गया है। आई क्रॉस आई, यही तीन है। बहुत बढ़िया, सबसे पहले देवांग ने आंसर दिया है, वेरी गुड, सबसे पहले देवांग ने आंसर दिया है। सुनो, तीन चार तिया बारह का दो, बारह का दो एक कैरी हो जाएगा। अब क्रॉस कर लो, सात तिया इक्कीस, इक्कीस और बीस, इक्कीस और बीस फोर्टी वन और एक कैरी आया था फोर्टी टू। बहुत बढ़िया, very good very good. Manjeer, Sachin, Patel ji, Ruby, Yamini, Jai, Anjana, Nitin, Mansi, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। सबका आंसर आ गया है three nine double two, good. अब आपने ये जो चीज है, ये चीज सीखी है आपने दो डिजिट के लिए, ये चीज सीखी है आपने दो डिजिट के लिए। तो अभी अपन ने सबसे पहले क्या सीखा, दो डिजिट का मल्टीप्लिकेशन सीखा। अब दो डिजिट के नंबर का स्क्वायर निकालना भी सीखेंगे अब अपन, ठीक है। दो डिजिट के नंबर का स्क्वायर निकालना भी सीखेंगे। वैसे तो इस तरीके से भी निकाला जा सकता है। सपोज अगर मैं आपसे बोलूं कि चलो एक काम करो, फिफ्टी टू का स्क्वायर बताओ, फिफ्टी टू का स्क्वायर बताओ, तो बताने के लिए आप तो इस तरीके से भी बता सकते हो कि हाँ भैया ये चार आ जाएगा, चार, फिर ये क्रॉस करूंगा तो ये दस और दस बीस हो जाएगा, तो बीस का जीरो दो कैरी हो जाएगा, पच्चीस और दो सत्ताईस। तो वैसे तो आप ये भी बता सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी बता सकते हो आप दो नंबर्स का स्क्वायर। बट दो नंबर्स का स्क्वायर निकालने के और भी तरीके हैं और उनमें से कुछ एक बेहतर तरीका मैं आपको बताता हूं।
दो डिजिट के नंबर्स हैं और आपको उनका स्क्वायर निकालना है। एग्जाम्पल के तौर पर शुरुआत में मैं आपसे छोटे नंबर लेता हूं। सपोज मैंने आपसे बोला कि चलो एक काम करो, 23 का स्क्वायर बताओ। 23 का स्क्वायर। अब 23 का स्क्वायर अगर याद नहीं है तो कैसे निकालेंगे? तो सुनो, सबसे आसान और सबसे सीधा तरीका बता रहा हूं। आप देखो 23 और ऊपर लगा है स्क्वायर, स्क्वायर मतलब दो लगा हुआ है ना। सबसे पहले मुझे एक बात बताओ, तीन का स्क्वायर कितना होता है? तीन का स्क्वायर होता है नौ, होता है, होता है, तीन का स्क्वायर नौ होता है। एक काम करो, इसको नौ भी मत लिखो, इसको लिखो जीरो नौ। जीरो नौ क्यों लिखो? जीरो नौ इसलिए लिखो क्योंकि कभी भी एक सिंगल डिजिट का आप स्क्वायर करोगे तो वो डबल डिजिट से ज्यादा का नहीं जा सकता। जैसे नाइन, सबसे बड़ा सिंगल डिजिट नाइन है, नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, उससे बड़ा कोई नंबर नहीं हो सकता सिंगल डिजिट में, ठीक है। फाइव ट्वेंटी नाइन, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सुनो, तो आप लिखोगे इसको जीरो नौ, फिर दो का स्क्वायर होता है चार, आप इसको लिखना है इधर जीरो चार, ठीक। अच्छा, बीच में स्पेस छोड़ना है और बीच में जो स्पेस छूटा है यहां क्या करना है, यहां पर आपको जितने नंबर दिख रहे हैं ना ऊपर, सबको मल्टीप्लाई करना है। किन किन को आपको दिख रहा है, ये दो, ये तीन, और वो दो भी दिख रहा है ऊपर पावर में स्क्वायर का, सबको उठाकर मल्टीप्लाई कर लो। ये कितना हो गया, छह छह दूनी बारह, सबको उठाकर मल्टीप्लाई कर लिया, बारह आया। अब यहां से कुछ नहीं करना है, इसका यूनिट डिजिट है नौ, सबसे पहले ले लेना। जो इधर आए, जो बचेगा वो इधर कैरी होकर ऐड हो जाएगा। बारह प्लस जीरो बारह ही आएगा, और बारह का भी आप यूनिट डिजिट लिखोगे दो, और वन इधर कैरी हो जाएगा, तो चार और एक कितना हो जाएगा, पांच। फाइव ट्वेंटी नाइन इसका स्क्वायर होगा, ठीक है, फाइव ट्वेंटी नाइन इसका स्क्वायर होगा। और बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, सबने बिल्कुल सही आंसर दिया, कोई तकलीफ नहीं है। एक और नंबर लेता हूं, थोड़ा सा नंबर बड़ा करता हूं, आपको ज्यादा अच्छा लगेगा। चलो मैं ले रहा हूं 47 का स्क्वायर। अब 47 का स्क्वायर कैसे निकालोगे? सबसे पहले क्या करोगे, सात का स्क्वायर लिखो। सात का स्क्वायर कितना होता है, 49, लिख दो भैया 49। चार का स्क्वायर कितना होता है, 16, 16 लिख देना। अब क्या करोगे, बीच में क्या लिखना है, बीच में आप लिखोगे ये, ये और ये, तीनों का मल्टीप्लाई करके, तीनों का मल्टीप्लाई कर दो, 529। अच्छा वही सिंपल ट्रिक है, अरे ये भी बहुत सिंपल है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। सुनो, सेवन फोर ज़ा twenty eight, twenty eight into two कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर, ये आ जाएगा एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, ठीक है। इसका लिखना नौ, चार कैरी हो जाएगा, चार कैरी हो गया तो ये हो जाएगा सिक्सटी, सिक्सटी का लिखना जीरो, छह कैरी हो जाएगा और ये हो जाएगा कितना, ट्वेंटी टू। बोलो बात समझ में आई? डबल टू जीरो नाइन, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो देवांग, सचिन, वेरी गुड।
बहुत ही बढ़िया। अब सुनो, ये जो मैंने आपको पूरा तरीका बताया ना, मैं इसको और छोटा कर देता हूं, इतना छोटा कर देता हूं कि आप मुंह जबानी इसको बना पाओ। ठीक है, आप इसे मुंह जबानी बना पाओ, मैं इसको इतना छोटा कर देता हूं। जो मैंने बोला उसको बहुत ध्यान से सुनना। सबसे पहले नंबर लो, जैसे मैं 23 के ही साथ खेल रहा हूं अभी ना, मैं इस पूरे कैलकुलेशन को इतना छोटा कर दूंगा कि आप मुंह जबानी बना पाओगे इसको। 23 का स्क्वायर, सबसे पहले 3 का स्क्वायर बोलो कितना होता है। 3 का स्क्वायर होता है 9, 9 लिख लेना। अच्छा, ये सिंगल डिजिट था तो कैरी एरिया आने का कोई टेंशन ही नहीं था, 9 लिख लिया। अब एक काम करना, अब 2 3 और उसका जो स्क्वायर 2, इन सबको उठाकर मल्टीप्लाई करना। ये कितना हो जाएगा, 6 6 दूनी 12, 12 में सिर्फ 2 यहां पर लिखोगे और एक चला जाएगा कैरी, गया कैरी। अब यहां पर 2 का स्क्वायर कितना होता है, 4, 4 में वो जो एक कैरी आया था उसको जोड़ दो, कितना हो जाएगा, 5, 5 29। मुंह जबानी आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है, मुंह जबानी समझ में आई कैसे आया? मैं 47 को स्क्वायर को भी मुंह जबानी निकाल के दिखाता हूं, देखो ध्यान से देखना, बहुत ही सिंपल तरीका है, बहुत ही सिंपल तरीका है। नीचे लिख देता हूं ताकि उधर वाला भूलो ना। 47 का स्क्वायर, सबसे पहले बताओ 47 में यूनिट डिजिट है 7, 7 का स्क्वायर होता है कितना, 49, 49 में आप लिखोगे 9 और 4 गया कैरी, क्या गया, 4 गया कैरी। अब चाहो तो आप 4 को साइड में लिख लेना, ऐसे याद रखने के लिए बस कि भाई इसको जोड़ना है मुझे, ये कैरी वाला है इसको जोड़ना है। अब क्या करोगे, इन तीनों को उठाकर मल्टीप्लाई करोगे, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन में आपको ये जो 4 कैरी आया था ये भी जोड़ना था, 56 प्लस 4 60, 60 का 0 लिखना और 6 फिर कैरी आ गया। अब लास्ट में क्या होगा, 4 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर कितना होता है 16, 16 और 6 कितना होता है 22, डबल टू जीरो नाइन, ये आपका सीधा स्क्वायर आ गया। ये, ये सिंपल है, ये बहुत सिंपल है, ये बहुत ज्यादा सिंपल है, बस आपको सही तरीका पता होना चाहिए। मैं अगर आपके सामने एक और नंबर लिखूं कि चलो एक काम करते हैं अपन ना, अ, स्क्वायर निकालते हैं 62 का। अब 62 का स्क्वायर निकालना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है 62 का स्क्वायर निकालना। 2 का स्क्वायर कितना होता है, 4, लिख दो 4। अब सबको मल्टीप्लाई कर दो, 6 2 और वो स्क्वायर वाले 2 को भी, 6 दूनी 12, 12 दूनी 24, 24 का कितना हो गया 4, 2 कैरी गया है, ध्यान रखना 2 कैरी गया है। 6 का स्क्वायर होता है 36, 36 और 2 38, लो, कितना टाइम लगा स्क्वायर निकालने में? बहुत कम टाइम लगा कि नहीं लगा, है ना? बिल्कुल सिंपल था स्क्वायर निकालना, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो अभी हमने दो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन, दो नंबर्स का स्क्वायर निकालना सीखा है। एक छोटी सी ट्रिक और सीख लो। बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। सीधा लिख पा रहे हो, अब डायरेक्ट लिख पा रहे हो स्क्वायर, डायरेक्ट स्क्वायर लिख पा रहे हो कि नहीं लिख पा रहे हो? तो अब दो डिजिट के मैं आपको कोई भी नंबर दे दूंगा, कोई भी दो डिजिट का नंबर दे दूंगा तो आप उसका स्क्वायर डायरेक्ट लिख सकते हो। ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सुनो आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा कुछ छोटी मोटी बातों के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे उन नंबर्स का स्क्वायर जिनके आखिरी में पांच आता है। वैसे तो ये ज़्यादा ज़्यादातर बच्चों को पता होगा, बट फिर भी मैं आपको बता देता हूं, उन नंबर्स का स्क्वायर जिनके आखिरी में पांच आता है। फॉर एग्जाम्पल पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन, पैंसठ, सिक्सटी सेवन, सेवेंटी फाइव और सो ऑन, जिनके आखिरी में पांच आता है, इनके स्क्वायर निकालना भी बहुत आसान है। कुछ नहीं करना है, बहुत ध्यान से सुनना। पांच का स्क्वायर होता है पच्चीस, सबसे पहले पच्चीस लिख लेना। जो पीछे नंबर बच गया इसके बाद अगला नंबर कौन सा है, एक के बाद आता है दो, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना, दो एकम दो, ये आ गया पंद्रह का स्क्वायर। इसी प्रकार पच्चीस का स्क्वायर कितना होगा, तो पांच का स्क्वायर सबसे पहले पच्चीस लिख लेना, दो के बाद अगला नंबर आता है तीन, तो तीन दूनी होता है छह, सिक्स ट्वेंटी फाइव इसका स्क्वायर हो जाएगा। पैंतीस में सबसे पहले पांच का स्क्वायर लिखोगे पच्चीस, तीन के बाद अगला नंबर आता है चार, चार तिया बारह, ये आ गया पैंतीस का स्क्वायर। तो ऐसे ही आप पैंतालीस, पचपन और पैंसठ का और सेवेंटी फाइव और एटी फाइव और नाइन्टी फाइव का स्क्वायर भी बता सकते हो। ठीक है, हाँ बिल्कुल, थोड़ी प्रैक्टिस तो लगेगी यार, थोड़ी प्रैक्टिस तो लगेगी। इतना समझ में आ गया तो आप एक और सुनो। अगर मैं आपसे बोलूं कि चलो एक काम करो, वन ट्वेंटी, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह का स्क्वायर निकालो। एक सौ पंद्रह का स्क्वायर निकालना भी बहुत आसान है। कैसे? सबसे पहले पांच का स्क्वायर, इसके आखिरी में पांच है ना, लास्ट डिजिट फाइव है, पांच का स्क्वायर पच्चीस लिख लो। पीछे जो नंबर बच गया, अब नंबर क्या बचा है, पूरा ग्यारह लेना, वन वन मत लेना, पूरा ग्यारह कंसिडर करोगे, पूरा इलेवन कंसिडर करोगे। इलेवन के बाद अगला नंबर आता है ट्वेल्व, तो ग्यारह इंटू बारह वन थर्टी टू होता है, तो ये हो जाएगा one three two two five, ये हो जाएगा एक सौ पंद्रह का स्क्वायर। ठीक है, बहुत बढ़िया Devang, very good very good. ये जनरली बच्चों को पता होता है, जिनको नहीं पता था मैंने उनके लिए बता दिया। फटाफट ये भी ध्यान रख लो, आपके पास कभी भी ऐसा कोई नंबर आए जिसके आखिरी में पांच हो और उसका स्क्वायर करना हो, तो इस तरीके से बहुत आसानी से स्क्वायर किया जा सकता है। बहुत बढ़िया देवांग, वेरी गुड। चलो एक काम करो, आप लोग मुझे बताओ दो सौ पंद्रह का स्क्वायर कितना होगा? दो सौ पंद्रह का स्क्वायर बताओ।
फटाफट बताओ, 215 का स्क्वायर कितना होगा? अब तो दिमाग चलने लगा होगा मेरे ख्याल से। एक बार और बिल्कुल सुन लो। 215 का स्क्वायर, सबसे पहले क्या करना, ये जो आखिरी का 5 है इसका स्क्वायर 25 लिख देना। लिख दिया। पीछे नंबर जो बचा है उसको देखो, ये बचा है 21, पूरे नंबर को लेना 21, 21 के बाद अगला नंबर आता है 22, 22 इंटू इक्कीस कर लेना। क्या करोगे? 22 इंटू इक्कीस कर लेना। 22 इंटू इक्कीस कितना होगा? 21 दूनी 42 का 2 आ जाएगा, 4 कैरी हो जाएगा, 42 और 4 46, 46225, ये आ जाएगा आपका। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। दो सौ, दो सौ पंद्रह का स्क्वायर, ठीक है। तो सही आंसर दिया है देवांग ने और मंजीर ने, सचिन ने, पटेल जी ने। बहुत बढ़िया रूबी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। ठीक, 5 वाले स्क्वायर अब आपको समझ में आ गए हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद अब हम आते हैं थोड़ा सा 3 डिजिट के नंबर्स पर। बहुत सारे बच्चों को ये रहता है कि सर 3 डिजिट का नंबर मल्टीप्लिकेशन करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। बिल्कुल लगता है, 3 डिजिट का नंबर अपने आप में थोड़ा बड़ा भी होता है। 3 डिजिट के नंबर को कैसे मल्टीप्लाई करना है वो समझ लो, एक बार वो समझ में आ गया तो काम थोड़ा सा आसान हो जाता है। 3 डिजिट के नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है। सपोज मैं आपके सामने एक नंबर लेता हूँ, अ, 216 या 212 इंटू 123, मल्टीप्लाई करना है इनको। बचपन में कैसे करते थे? बचपन में अपन करते थे ऐसे कि 3 दूनी 6 लिखा, फिर ऐसा लिखा, फिर एक क्रॉस लगाया, फिर 2 का मल्टीप्लाई किया, फिर 2 क्रॉस लगाए, 1 का मल्टीप्लाई किया, ऐसे ही करते थे। अब इतना नहीं करेंगे, अब अपन सिंपल एक स्टेप में या एक बार में पूरा आंसर लिखने की कोशिश करेंगे। ध्यान से समझना, थोड़ा सा लंबा मेथड जरूर हो सकता है बट बहुत काम का रहेगा। सुनो, बहुत काम का रहेगा। यहां पर भी सबसे पहला होगा आई, ठीक है, 3 दूनी 6, बहुत ध्यान से देखते जाना। अब होगा क्रॉस, पर क्रॉस का इतना ध्यान रखना कि पहले इन दो के बीच में क्रॉस होगा, ठीक है। अपन जनरली राइट से शुरू करते हैं ना, सबसे पहले आई, फिर राइट के दो नंबरों पे क्रॉस आएगा, ठीक। और क्रॉस करने के बाद ऐड भी करना है, तो 3 एकम 3 और 2 दूनी 4, 4 और 3 कितना होता है 7। इसके बाद अब आप करोगे तीनों नंबरों का आपस में क्रॉस। क्या बोला मैंने? तीनों नंबरों का आपस में क्रॉस और मल्टीप्लाई करके ऐड करना है। जैसे 3 दूनी 6, 2 एकम 2 और 2 एकम 2, तो 6 2 2 10 होता है। 10 का लिखना 0 और 1 गया कैरी।
क्या क्या हो गया? आई हो गया, छोटा वाला क्रॉस हो गया, बड़ा वाला क्रॉस हो गया। अब एक छोटा क्रॉस और आएगा जो कि इस साइड होगा, इन दोनों का क्रॉस, दो दूनी चार और एक, एक एक कम एक, तो चार और एक पांच, पांच के बाद एक ये कैरी आया हुआ था तो ये छह हो जाएगा और फिर लास्ट में वापस आई आ जाएगा तो दो दूनी दो एकम दो। इतने आसानी से एक सीधी लाइन में मैं इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकता हूं 26076। बहुत बढ़िया, वेरी गुड जया और देवांग, बिल्कुल सही आंसर दिया आपने। बस ये जो मेथड है ये कई लोगों को थोड़ी सी लंबी लग सकती है, बट जो आप पहले कर रहे थे उससे तो सस्ती है। जो पहले कर रहे थे उससे तो सस्ती है ना, कि तीन से पहले सबको मल्टीप्लाई करो, फिर क्रॉस लगाओ, फिर दो से करो, फिर क्रॉस, दो बार क्रॉस लगाओ, फिर वन से करो, उससे तो बेहतर है ये। इस पूरी मेथड को मैं आपको कुल मिलाकर एक दो तीन चार पांच स्टेप में तोड़ देता हूं। सुनो, पांच स्टेप कैसे? अगर सपोज मैं एक नंबर बोल दूं, यह है ए बी सी और यह है पी क्यू आर, ठीक है, पी क्यू आर, ऐसे करके आपको तीन तीन अंक के दो नंबर दिए हुए, इनको मल्टीप्लाई करना है। स्टेप नंबर वन, पहला स्टेप क्या होगा? पहला स्टेप होगा इन दोनों को मल्टीप्लाई करना। सेकेंड स्टेप क्या होगा? ठीक है, सेकेंड स्टेप पर भी ध्यान देना, P Q R. Second step में आप इन दोनों का क्रॉस करोगे, मल्टीप्लाई करके ऐड करोगे। थर्ड स्टेज पे क्या करोगे? थर्ड स्टेप पे क्या करोगे? A B C and P Q R में थर्ड स्टेज में आप तीनों नंबरों का क्रॉस करोगे और मल्टीप्लाई करने के बाद तीनों को ऐड करोगे। फोर्थ स्टेज में, फोर्थ स्टेज में आप करोगे सिर्फ इधर के दो नंबर्स के क्रॉस में मल्टीप्लाई और फिर ऐड, और लास्ट स्टेज में आप लास्ट के दो नंबर्स को मल्टीप्लाई कर दोगे ऐसे, ठीक है। तो अब आप देखो कितने स्टेप की प्रोसेस है, एक दो तीन, सॉरी तीन चार और पांच, कुल मिलाकर पांच स्टेप की प्रोसेस है। पीपीटी की आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये पूरे नोट्स आपको वैसे भी मिल जाएंगे, तो इसकी भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बस इस प्रोसेस को याद रखना और इसको कैरी करोगे, कैरी करने का मतलब इसको करना है, करोगे तब पता चलेगा कि करना कैसे है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। चलिए, तो ये हो गया तीन नंबर का मल्टीप्लिकेशन वाला मामला। थोड़ा सा लंबा जरूर लग सकता है, पर पहले वाले मेथड से तो बहुत सस्ता है ये वाला काम। चलो आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं रिकरिंग डेसिमल्स की। डेसिमल्स वो, अ, एरिया है जहां पर मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे लैग करते हैं। बहुत सारे बच्चों को तो दशमलव देखकर ही घबराहट होने लगती है कि अरे वो, अ, दशमलव आ गया, अब तो बात बिगड़ गई। एक दो एग्जाम्पल, बिल्कुल एक दो एग्जाम्पल ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम्पल क्या, खुद ही ले लो, बना लो, खुद ही बना लो, तीन नंबर ले लो अपने मन से, कोई भी ले लो। 243 इंटू 120 वन। चलो छोटा नंबर ले लो। इसी स्टेज पे या इसी हिसाब से आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते चलेंगे और कुछ नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, बहुत इत्मीनान से क्रॉस मल्टीप्लाई करो। कैसे? सबसे पहली स्टेज आई तो ये कितना हो जाएगा, तीन एकम तीन, फिर छोटा वाला क्रॉस तीन एकम तीन, चार एकम चार, चार तीन सात हो जाएगा, फिर बड़ा वाला क्रॉस करना पड़ेगा, है ना, तो ये हो जाएगा छः, छः चार दस, दस दो बारह का दो और एक कैरी हो जाएगा। फिर इन दोनों को क्रॉस करोगे आठ, आठ दो दस और एक ग्यारह का एक, एक कैरी हो जाएगा और ये हो जाएगा पाँच। यही आंसर आया कि नहीं आया? यही आंसर आएगा। तो मेरे ख्याल से अब आपको ये समझ में आने लगा होगा कि cross multiplication step by step कैसे करना है। सबसे पहले ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है, ये करना है, ये करना है। पांच स्टेप की प्रोसेस है कुल मिलाकर, ठीक है। बहुत बढ़िया देवांग, वेरी गुड। विशाल, विशाल ने कहीं छोटी सी गलती की है। जया विश्वकर्मा बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो मेरे ख्याल से अब आपको तीन नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन भी समझ में आ गया होगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, इजीली हो जाएगा। अब थोड़ा सा आ जाते हैं डेसिमल पर। डेसिमल क्या होता है? दशमलव। दशमलव जो होता है ना, इसको देखकर कई बार लोगों के मन में घबराहट सी आ जाती है, अरे सर वो तो अब दस, दशमलव आ गया, मेरे को तो दशमलव देख के घबराहट हो जाती है, मेरे से तो दशमलव देखकर ही बेचैनी होने लगती है मेरे को। देखो, देखो दशमलव कुछ नहीं है, दशमलव का सीधा मतलब है अपॉन में जीरो। अच्छा जीरो नहीं, अपॉन में दस, सौ, हजार, लाख, ऐसा। कहने का मतलब अगर मैं आपके सामने लिखूं जीरो पॉइंट फाइव तो आप इसको बिल्कुल पांच बटा दस लिख सकते हो। लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो? बोलो हाँ, लिख सकते हो। अगर मैं आपसे बोलूं जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू तो इसे क्या लिख सकते हो? आप देखोगे दशमलव के बाद कितनी संख्या है आगे, एक दो तीन, तो जो भी नंबर लिखा है उसको तो एज it is लिख देना और नीचे लिखोगे तीन जीरो, एक दो तीन, और वन लगाना मत भूलना, नहीं तो पता चला तुम सिर्फ जीरो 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 लिख के आ जाओ, ठीक है। <laughs> तो जीरो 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 भी लिखना। तो हम इसको ऐसे डेसिमल में लिख सकते हैं। तो अगर मैं आपसे कोई भी डेसिमल वाला नंबर दूं और बोलूं इसको बटे में दस या सौ या जैसा भी फ्रैक्शन हो सके वैसा बना दो, तो बना दोगे, है ना। अगर मैं आपसे बोलूं कि चलो वन पॉइंट जीरो टू को बताओ क्या लिखोगे, वन पॉइंट जीरो टू को क्या लिखोगे, तो मेरे ख्याल से सब लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कितने जीरो हैं, दशमलव के बाद कितनी संख्या है, एक और दो, तो पूरा नंबर पहले एज it is लिख दो, कितना वन जीरो टू बटे दशमलव के बाद दो संख्या थी तो दो बार जीरो लिखना, वन लिख देना, ऐसे करके, ठीक है। फिर वो आगे काटने का काम है और आगे काटना कोई बहुत बड़ी बात है नहीं, वो आप इजीली काट सकते हो, दो से काटना है, इससे काटना, उससे काटना। तो मेरे ख्याल से आपको ये तो समझ में आ गया कि दशमलव अगर है तो उसे फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया जा सकता है, ठीक है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, सबने बिल्कुल सही आंसर दिया। बट अगर मैं आपसे बोल दूं कि आपके पास नंबर है zero point three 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 dot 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 ऐसा करके, क्या अब आप इस नंबर को ऐसे लिख सकते हो? क्या आप इस नंबर को ऐसे लिख सकते हो? बताओ, हाँ या ना, पहले तो इतना ही बता दो। क्या इस संख्या को ऐसे लिखा जा सकता है? वो डॉट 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 का मतलब समझ रहे हो ना कि तीन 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 आता ही जा रहा है, वो रुक ही नहीं पा रहा है। तो जब वो रुक ही नहीं पा रहा है तो क्या कर सकता हूं मैं उसका? कितनी बार तीन लिखूंगा? तीन कितनी बार लिख सकता हूं? जैसे यहां पर zero point one point zero two, two के बाद रुक गया था ना, तो मैंने पूरा एक सौ दो उठाकर लिख दिया। यहां पर zero point zero zero two रुक गया था ना, तो जो भी नंबर था वो मैंने ऊपर लिख दिया। अब वो रुक ही नहीं रहा है, और वो जो रुक ही नहीं रहा तो उसको लिखोगे कैसे? तो सुनो, इसको लिखने का भी तरीका होता है। लिख तो सकते हैं, इसमें कोई दो मत नहीं है, इसे फ्रैक्शन में मैं लिख सकता हूं। कैसे लिखूंगा वो सुनो। सबसे पहले तो इसका रिप्रेजेंटेशन समझो। कभी भी आपके सामने ऐसी कोई सिचुएशन आती है तो उसे आप ऐसे लिखते हो। अब आप बोलोगे सर ये नंबर के ऊपर बार क्यों लगा दिया? नंबर के ऊपर बार क्यों लगाया गया है? बार का मतलब है यहां पर कि ये तीन बार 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 रिपीट हो रहा है, क्योंकि वो बार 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 रिपीट हो रहा था तो उस पर बार लगा दिया। ठीक है, एक बटा तीन, बहुत बढ़िया, वेरी गुड जया विश्वकर्मा। तो वो तीन जो है वो बार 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 रिपीट हो रहा था तो इसलिए उस पर बार लगा दिया। अब अगर यही नंबर ऐसा ना लिखकर मैं लिख दूं कि चलो एक काम करो zero point two one two one two one two one and so on, तो अब हम इसे कैसे लिखेंगे? इसे लिखने का तरीका होगा जीरो पॉइंट टू वन में टू वन के ऊपर बार। इस बार टू और वन दोनों के ऊपर बार क्यों आया? क्योंकि जब रिपीटेशन हो रहा था तो किन संख्याओं का हो रहा था? सिर्फ दो का हो रहा था क्या? नहीं। सिर्फ एक का हो रहा था क्या? नहीं, दोनों संख्या twenty one twenty one twenty one twenty one या two one two one two one two one, तो बार भी टू वन के ऊपर ही लगाया जाएगा। तीसरी कंडीशन zero point one three four में अगर मैं केवल फोर के ऊपर बार लगाऊं तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है इक्कीस पे बार, बहुत बढ़िया। इसका मतलब होता है कि आपकी जो संख्या है वो 0.13 तो एज it is है, एक ही बार आई है क्योंकि इस पे बार नहीं है, बार चार पर है, यानी चार इसके बाद कंटिन्यू आता रहेगा ऐसा। ठीक है, कंडीशन समझ में आ गई? कंडीशन समझ में आ गई कैसे कैसे आ सकता है? ऐसा आ सकता है, एक नंबर रिपीट हो रहा है तो एक नंबर के ऊपर बार आएगा, दो नंबर रिपीट हो रहा है तो दो नंबर के ऊपर बार आएगा, तीन नंबर रिपीट हो रहे होंगे तो तीन नंबर के ऊपर बार आएगा। पर अगर आपके सामने ऐसा दिया है और सिर्फ एक नंबर के ऊपर बार है तो समझ जाना वन और थ्री तो एक ही बार आए हैं, चार वो संख्या है जो बार बार रिपीट हो रही है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इनको फ्रैक्शन में कैसे लिखना है वो सुनो।
ये देखा ना आपने, सबसे पहले जो संख्या है उसको एज इट इज लिख लो, कितना? तीन, बटे लगाना। आप ये देखो कि कितनी संख्या है जो कि बार के नीचे है। ध्यान से सुनना क्या बोल रहा हूं, कितनी संख्या है जो कि बार के नीचे है। एक संख्या है, कौन सी ये नहीं पूछ रहा हूं मैं, पूछ रहा हूं कितनी। कितनी पूछूंगा तो आप बोलोगे एक संख्या है जो कि बार के नीचे है। एक बार नीचे नौ लिख दूंगा, ये बन गया इसका फ्रैक्शन एक सौ इक्कीस बटे नौ सौ। बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। इसको जरा ध्यान से देखना, ये नंबर क्या लिखा हुआ है? इक्कीस। तो सबसे पहले तो इक्कीस लिख देना एज इट इज, इक्कीस को एज इट इज लिख देना, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, लगाना बटे। अब मैं पूछ रहा हूं वापस, बार के अंदर, बार के नीचे कितनी संख्या है, कौन सी ये नहीं पूछा, कितनी। आप बोलोगे दो। बार के नीचे कितनी संख्या है? दो। तो आप लगाओगे दो बार नौ। अच्छा, इसको ऐसे याद रख सकते हो, अपन ये पूछते हैं ना डेसिमल के आगे कितने नंबर हैं, तीन नंबर है तो नीचे तीन जीरो लगा दो, वैसे कुछ इसको भी याद रख लो। बार के नीचे कितने नंबर है? दो, तो दो बार नीचे नौ लगा देना, निन्यानवे, इक्कीस बटा निन्यानवे। अगर आप उसको काटोगे तो फिर वो कटे आएगा, बट इक्कीस बटा निन्यानवे करके देख लेना चाहो तो कैलकुलेटर पर आपको मिलेगा zero point two one two one two one two one two one, चाहो तो करके देख लेना, ठीक है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ये वाला नंबर जरा ध्यान से देखना। अब ये यहां पर थोड़ी सी दिक्कत वाली बात है, दिक्कत इसमें भी कुछ नहीं है, बस बात इतनी है कि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड वाला मामला है। यहां पर आपके सामने दो कंडीशन है। पहली, भाई एक संख्या के ऊपर बार तो लगा हुआ है, पर बार के पहले भी तो कुछ संख्या है, उसका क्या करना है सर, उसका क्या करना है? अब सुनो, सबसे पहले ये जो नंबर है इसको एज इट इज लिख लो। एज इट इज नंबर कितना है? 134, ठीक है, 134 लिख लिया। अब एक काम करना, देवांग बोल रहे हैं <clears throat> ठीक है, thank you Akash, thank you. अब क्या करना, 134 में बार के पीछे कौन सा नंबर लिखा है? चार के ऊपर बार लिखा है, बार के पीछे लिखा है तेरह, लिखा है तेरह, इसमें से उठाकर तेरह माइनस करना और लगाना बटे। अब नीचे क्या लिखोगे उसको ध्यान से सुनो, दो सवाल पूछूंगा मैं आपसे। पहला सवाल, बार के नीचे कितनी संख्या है? बार के नीचे कितनी संख्या है? आप बोलोगे एक संख्या है बार के नीचे, एक बार नौ लिखना। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, बार के पीछे कितनी संख्या है?
बार के पीछे कितनी संख्या है? आप बोलोगे सर दो संख्या है बार के पीछे, कौन सी संख्या नहीं पूछा, कितनी संख्या, दो, दो बार जीरो लिख लेना। अब आप बोलोगे सर यहां पर तो आपने कहीं जीरो जीरो कुछ नहीं बताया, यहां क्यों जीरो बता रहे हो? तो भैया यहां पर बार के पीछे कुछ था ही नहीं ना, यहां बार के पीछे डेसिमल आ रहा था, यहां बार के पीछे डेसिमल आ रहा था, तो जब बार और डेसिमल के बीच में कुछ नंबर था ही नहीं तो जीरो लिखने की जरूरत पड़ी नहीं। बट बार और डेसिमल के बीच में जब कोई नंबर होगा, दो नंबर है तो दो बार जीरो लिखना पड़ेगा, तीन नंबर है तो तीन बार जीरो लिखना पड़ेगा, बीच में अगर दस नंबर होंगे तो नीचे दस बार जीरो लिखना पड़ेगा। एक एग्जाम्पल और देखो, अच्छा इसको सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, इसको सॉल्व करोगे तो ये मिलेगा one twenty one upon nine hundred. बोलो ठीक है, बात समझ में आ गई? अपॉन नाइन नहीं नाइन हंड्रेड, दो जीरो भी लगाने हैं। वो दो जीरो क्यों लगाए? क्योंकि बार के पहले और डेसिमल के बाद बीच में दो संख्याएं थी, उन दो संख्याओं के लिए मैंने ये बीच में दो जीरो लगाए हैं। ठीक है, बात समझ में आई? चलो एक और क्वेश्चन लेते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं। सपोज मैं आपसे बोल रहा हूं कि zero point one two seven three में सेवन थ्री के ऊपर बार है। अब इसे कैसे लिखोगे, इसे कैसे लिखोगे? सबसे पहले जो नंबर है एज it is उसको लिख लो। नंबर क्या है? वन टू सेवन थ्री, लिख लो भैया इसको वन टू सेवन थ्री। अब क्योंकि बार के पीछे कुछ नंबर था तो मुझे वो बार के पीछे वाला नंबर इसमें से माइनस करना पड़ेगा। ये बार यहां तक है ना, इसके पीछे क्या लिखा है बारह, इसमें से बारह घटाना है बटे। फिर वही दो सवाल पूछूंगा मैं आपसे, बार के नीचे कितनी संख्या है, बार के नीचे कितनी संख्या है? दो संख्या है, दो बार नौ लिखेंगे। और बार के पीछे कितनी संख्या है? दो संख्या है, दो बार जीरो लिखेंगे। माइनस करते बनता है, माइनस करते बनता है ना, one two six one upon double nine double zero. बहुत बढ़िया, very good. One two six one, sorry हाँ, one two six one upon double nine double zero, बिल्कुल सही, यही आंसर होगा। बोलो क्लियर है? तो देवांग और जया दोनों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। बाकी सभी को ये बात समझ में आई कि नहीं आई, पहले ये बताओ। बाकी सभी को ये बात समझ में आई कि नहीं आई? अगर आपके सामने ऐसे नंबर्स दिए हों तो क्या आप उनको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं?
कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो फटाफट? ठीक है। दूसरी बात, यहां पर इस पूरे क्वेश्चन में एक आखिरी जो दांव पेच फंसाया जा सकता है आपके साथ, वो भी सुनते चलो। वो हो सकता है आपको लिख कर दे 1.73 में केवल 3 के ऊपर बार, और बोले कि बताओ अब इसका फ्रैक्शन कितना होगा, अब इसका फ्रैक्शन कितना होगा। अब सुनना बहुत ध्यान से बात को। अभी तक मैंने आपको जो भी एग्जाम्पल दिए उसमें मैंने इस बात का ध्यान रखा कि हमेशा जीरो पॉइंट समथिंग आपको दिया जाए, जीरो पॉइंट समथिंग। पिछले वाले में भी देखना चाहोगे, zero point something, zero point something, zero point something, zero point something, zero point, zero point, zero point something, यहां दिया है वन पॉइंट समथिंग। अब इसका क्या करोगे, इसको जीरो बना दे। कैसे बनाएंगे पता? इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं one plus zero point seven three में केवल 3 के ऊपर बार लिख सकता हूं, ऐसे लिख सकता हूं ना। अब सुनो, अगर ये 1 की जगह 4 हो जाता तो कुछ नहीं, 4 प्लस इतना कर देते, हो गया। इसको सॉल्व करने का तरीका तो मैंने आपको बता रखा है, क्या है इसको सॉल्व करने का तरीका है। सबसे पहले नंबर लिख लो 73, बार के पीछे क्या लिखा है 7, तो इसमें 7 घटाना है, ध्यान रखना। बटे में क्या लिखोगे, बार के नीचे कितनी संख्या है 1, बार के पीछे कितनी संख्या है 1, तो एक बार 0 ऐसा करके, और 4 प्लस। अब इसको सॉल्व कर लोगे आपको आपका फ्रैक्शन मिल जाएगा, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। क्लियर हुआ? यहां पर माइनस कर लेना, यह हो जाएगा 64, 66, तो 4 प्लस 66 अपॉन 90। थोड़ा सा इसको सॉल्व करोगे तो आपको आंसर भी मिल जाएगा 156 अपॉन 90। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। 156, क्या बात कर रहे हो, 156? अरे जब आप एलसीएम लोगे तो ये 9 चौके 36 तो यही हो जाता है, तो 360 हो जाएगा ये, 360 प्लस 66 अपॉन 90 ऐसा बनेगा ना, 9 चौके 36, 360। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल जय, समझ में आया कि नहीं आया? एलसीएम लेना है अपने को, यहां पर छोटा सा एलसीएम लेना पड़ेगा। यहां पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे 4 को, 9 चौके 36 यानी 360 हो जाएगा, 360 प्लस 66, इस तरीके से सॉल्व करेंगे। अच्छा वो पहले वाले का था, ठीक है, ओके। तो मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब आपके लिए दो चार क्वेश्चन फटाफट, जरा इस वाले का आंसर बताओ, फटाफट इस वाले का आंसर बताओ फटाफट।
अच्छा एक के हिसाब से था, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। इसका आंसर बताओ फटाफट, देखकर बताओ, इतना टाइम ही नहीं लगना चाहिए। एक सेकेंड का आंसर है वो। क्या लिखेंगे इसको? देखो बार लगा हुआ है ना, बार के पीछे कोई नंबर है ना बार के आगे कोई नंबर, कोई कुछ है ही नहीं उधर। तो इधर क्या लिखोगे? सीधा सत्रह बटा, बार के नीचे कितने नंबर है? दो, दो बार नौ, पीछे कुछ था ही नहीं, खत्म आंसर, सत्रह बटा निन्यानवे। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया Jaya, Sachin very good, Manjeer good. अगला वाला बताओ जरा, अगला वाला seventy two upon ninety nine, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, वेरी गुड। चलो सेवेंटी टू अपॉन नाइन्टी नाइन। तो मेरे ख्याल से आपको बेसिक्स तो कुछ समझ में आने लगे होंगे, नंबर्स के कैलकुलेशन कैसे होते हैं, डेसिमल्स कैसे होते हैं। आज अपन ने काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें सीखी हैं, भले ही आपको लगे कि यार थोड़ा कम सीखा, बट इंपॉर्टेंट चीज़ें सीखी हैं। मल्टीप्लिकेशन सीखा है, स्क्वायर्स निकालना सीखा है, तीन नंबर का मल्टीप्लिकेशन सीखा है, डेसिमल्स का मतलब क्या होता है वो समझा है। इसके बाद कभी बार वाले नंबर आ जाएं और इनको हमें फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना पड़ जाए तो कैसे होगा वो सीखा है। ठीक है, अगली क्लास हमारी number system की दूसरी क्लास होगी और वहां पर मैं आपको उन क्वेश्चंस या उन टाइप से रूबरू करवाऊंगा जो कि नंबर सिस्टम्स में एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज की क्लास प्योरली कैलकुलेशन बेस्ड थी कि कैलकुलेशन किस तरीके से की जाए। अब कल हम इस कैलकुलेशन को क्वेश्चंस में यूज करने वाले हैं, तो कल की क्लास में वापस इसी समय इसी जगह मिलते हैं। तब तक keep studying, stay safe, thank you, tata, bye bye, take care, जय हिंद।